आज शेयर कर रही हूँ कच्चे चावल से बना हुआ बहुत ही हेल्दी और क्रिस्पी नाश्ते की recipe, जिसे बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। आप इसे सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं, बच्चों को कुछ अलग सा टिफ़िन बना करके देना हो उस समय भी इस नाश्ते को आप फटाफट से बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए आज की recipe शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को छोटा सा लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज की recipe शुरू करते हैं। तो आज की recipe हम बनाएँगे कच्चे चावल से। तो इसके लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ एक कप कच्चा चावल। आपके घर में जो भी चावल हो उस चावल से आप इस नाश्ते को बहुत आराम से बना करके तैयार कर सकते हैं। तो देखिए मेरे पास इस तरीके का छोटा वाला जो चावल होता है ना, छोटे दाने वाले चावल, उसी से मैं आज इस नाश्ते को बना करके तैयार करूंगी। सबसे पहले चावल को दो से तीन पानी धो करके साफ कर ले और दो से तीन घंटे के लिए चावल को फूलने के लिए छोड़ दे। अगर आपके पास कम टाइम है तो चावल को एक घंटे के लिए गर्म पानी में यानी हल्का गुनगुना पानी में चावल को एक घंटे के लिए फुला करके छोड़ दें।
अगर आप इस
नाश्ते को सुबह में बनाना चाहते हैं तो रात में ही चावल को फुला करके रख ले। इसी के साथ मैं यहाँ पे ले रही हूँ तीन उबला हुआ आलू। आलू उबाल करके मैं ठंडा कर ली हूँ। आप गर्म आलू से भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। अब हमें चावल को पीसना है, इसके लिए लेंगे मिक्सर का जार और इसमें हम चावल को डालेंगे। देख पा रहे होंगे जब मैं चावल डाल रही हूँ तो इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, तो पानी इसको तब पीसते समय पानी का इस्तेमाल हमें बहुत कम करना है। चावल डालने के बाद इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे आलू। और नाश्ते को हेल्दी और Tasty बनाने के लिए एक चौथाई कप फ्रेश दही का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो दही को स्किप भी कर सकते हैं। दही डालने से एक तो नाश्ता हेल्दी हो जाता है और नाश्ता खाने में भी बहुत ज़्यादा Tasty लगता है। इसको पीसने के लिए मैं यहाँ पे वन फोर्थ कप पानी का इस्तेमाल की हूँ, यानी कि आधे कप से भी बहुत कम पानी का इस्तेमाल की हूँ। तो इसको पीसने के लिए ज़्यादा पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। देख पा रहे होंगे इस तरीके से एकदम स्मूथ सा और गाढ़ा सा बैटर बना करके आप तैयार करें। बैटर को हमें बिल्कुल भी पतला नहीं रखना है, इस बात का ध्यान रखिए। चलिए अब गैस की तरफ चलते हैं। गैस पर चढ़ा देंगे पैन और पैन में डालेंगे बस एक छोटा चम्मच तेल। जैसे ही तेल हल्का गर्म हो जाएगा आधा छोटा चम्मच सरसों डाल देंगे, आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। जैसे ही ये क्रकल हो जाएंगे इसी के साथ मैं यहाँ पे ऐड करूंगी दो हरी मिर्ची बारीक कट करके। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो तीखे की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हरी मिर्च को डालने के बाद इन्हें हम अच्छे तरीके से भून लेंगे, यानी कि थोड़ा सा हरी मिर्च को हमें भून लेना है। जैसे ही हरी मिर्च भून जाएगी इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूंगी खूब सारी सब्जियां। जैसे कि सबसे पहले ऐड कर रही हूँ प्याज। अगर आप प्याज लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप कर दें, बिना प्याज लहसुन के भी इस नाश्ते को आप बना सकते हैं। प्याज ऐड कर रही हूँ एक बारीक कट किया हुआ, इसी के साथ दो चम्मच ऐड कर रही हूँ बारीक कट किया हुआ गाजर, दो चम्मच ऐड करूँगी शिमला मिर्च, एक टमाटर इस्तेमाल कर रही हूँ। टमाटर के बीज को आप निकाल करके इस्तेमाल करें। सभी सब्जियों को हम बस एक ही बार में डाल देंगे, क्योंकि हमें सब्जियों को बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं पकाना है, बस थोड़ा सा इन्हें सॉफ्ट कर लेना है, यानी कि जो इसका कच्चा फ्लेवर होता है ना उसे बस ख़त्म कर लेना है। तो बस गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम रखते हुए इन्हें हम एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। इन सब्जियों को भूनते समय एक छोटी सी बात ध्यान में रखिएगा, इसमें हम नमक का इस्तेमाल नहीं करेंगे, तभी सब्जी हमारी अच्छे तरीके से भून करके तैयार हो जाएगी। देख पा रहे होंगे दो मिनट हो चुका है, सब्जी अच्छे तरीके से भून चुका है। गैस को हम बंद कर देंगे और गैस को बंद करने के बाद इन्हें आप थोड़ा सा ठंडा कर ले। जल्दी बनाना चाहते हैं तो सब्जियों को एक मिनट के लिए पंखे के हवा में छोड़ दे तो ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा। जैसे ही सब्जी अच्छे तरीके से ठंडा हो जाएगा इसे हम निकालेंगे चावल वाले बैटर में।
जाएगा।
इसी के साथ हम इसमें नमक ऐड कर देंगे स्वाद के अनुसार। एक चौथाई टीस्पून ऐड करेंगे काली मिर्च का पाउडर।
आप चाहें तो चाट मसाला डाल सकते हैं, गरम मसाला भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसे बिल्कुल सिंपल बना रही हूँ। इसी के साथ ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून बेकिंग सोडा। अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो आधा छोटा चम्मच इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इन्हें हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। देख पा रहे होंगे पूरा बैटर को बनाते समय मैं यहाँ पे वन फोर्थ कप पानी का इस्तेमाल की हूँ और कुछ इस तरीके का बैटर आप बना करके तैयार कीजिएगा। चलिए गैस की तरफ़ चलते हैं और नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। तो आज मैं इस नाश्ते को डोसा के जैसा बनाना चाहती हूँ। आप चाहें तो इसे पैन केक के जैसा बना सकते हैं, यानी कि छोटा सा पैन में भी इस तरीके से मोटे मोटे नाश्ते को आप बना करके तैयार कर सकते हैं। लेकिन इस तरीके से आप डोसे के जैसा बनाइएगा तो नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी और Tasty बनता है। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले पैन में डालेंगे एक छोटा चम्मच तेल। तेल को चारों तरफ़ फैला दें। एक से डेढ़ करछी बैटर डालेंगे और बैटर को एकदम हल्के हाथों से आप फैला करके तैयार करें, क्योंकि ये बहुत जल्दी पैन को छोड़ देता है ना, तो इस तरीके से हल्के हाथों से फैलाते हुए डोसे के टाइप में हम इसे फैला लेंगे। देख पा रहे होंगे मैं इसे किस तरीके से फैला रही हूँ, बहुत हल्के हाथों से आप इसे फैला करके तैयार करें। तो चलिए इसी तरीके से मैं यहाँ पे फैला ले रही हूँ इन्हें और गैस का फ्लेम लो रखेंगे, इस बात का आप ध्यान रखिए। लो फ्लेम पे ही हम अच्छे तरीके से इन्हें पकाना है। तो देख पा रहे होंगे इतना बड़ा मैं इसे फैला ली हूँ। फैलाने के बाद दो से तीन मिनट के लिए इसे अच्छे तरीके से छोड़ दे। देख पा रहे होंगे नाश्ता अच्छे तरीके से नीचे से क्रिस्पी हो चुका है, पैन को अच्छे तरीके से छोड़ दे रहा है, यानी कि तवा को। तो बस इस स्टेज पे हम इसे पलट देंगे। बहुत ज़्यादा सिंपल है। अगर आपके पास नॉन स्टिक तवा है तो उसमें बहुत आराम से बना सकते हैं, या फिर डोसा का तवा है उस पर भी इस नाश्ते को बहुत आराम से बना करके आप तैयार कर सकते हैं। एक साइड पलटने के बाद दूसरी साइड से भी नाश्ते को हम अच्छे तरीके से सेक लेंगे। देख पा रहे होंगे दोनों तरफ़ से नाश्ते का कलर कितना प्यारा आया है। बस इसी तरीके से हम यहाँ पे सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर लेंगे। तो एक नाश्ते को बनाने में कम से कम पाँच से छः मिनट का समय लगता है। तो गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखते हुए नाश्ते को अच्छे तरीके से पका ले। देखिए एक और नाश्ते को मैं यहाँ पर फैला कर दिखा रही हूँ आपको किस तरीके से फैलाना है। इस तरीके से हल्के हाथों से इस तरीके से करछी से लेकर घुमा ले। अगर बीच में बहुत ज़्यादा मोटा हो गया है तो आप इस तरीके से स्पेचुला ले ले और स्पेचुला की मदद से भी इसके किनारों को इस तरीके से, यानी कि बीच से बैटर को उठाते हुए इस तरीके से आप इसे फैला सकते हैं। जितना बड़ा चाहते हैं उतना बड़ा आप इस नाश्ते को बहुत आराम से बना करके तैयार कर सकते हैं। मैं इसे आज कच्चे चावल से बना करके तैयार की हूँ। अगर आपके पास बहुत कम समय है और चावल को फुलाने का टाइम नहीं है आपके पास, तो इस प्रोसेस से आप सूजी के नाश्ते भी बना करके तैयार कर सकते हैं।
देखिए जितना बड़ा तवा है उतना ही बड़ा मैं इस तरीके से नाश्ते को बनाई हूँ और देखिए कितना आराम से मैं इसे पलट पा रही हूँ। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बिल्कुल भी टूटता नहीं है, बहुत ही कुरकुरा और Tasty सा नाश्ता बन करके तैयार हो जाता है। तो देखिए मैं यहाँ पे इसी तरीके से चार से पाँच नाश्ते को बना करके तैयार कर लूँगी।
एक कप चावल और तीन उबले हुए आलू से करीबन सात से आठ नाश्ते को बना करके आप तैयार कर सकते हैं। तो आप इस नाश्ते को गर्मा गर्म सर्व करें, सभी को यह नाश्ता बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो देख पा रहे होंगे नाश्ता ऊपर से कितना क्रिस्पी है, अंदर से सॉफ्ट बनता है। recipe को जरूर ट्राई कीजिएगा, सभी को बहुत पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा कि मेरी आज की recipe आप लोग को कैसी लगी।